बुद्द मार्णी ओल एक यू आज हम लोग जो पिछली क्लाज से भी थी एक्स्ट्रक्शन आप आइरन प्रम देर और सौरी एक्स्ट्रक्शन आप कॉपर फ्रम देर ओर उन्में से कुछ इंपोर्टेंट क्वेस्टन जो हमारे पास थे वह आज हम लोग करेंगे बच्चों बस दो त्यार क्वेस्टन होने उस क्वेस्टन को आज हम लोग करेंगे फिर से अगला टॉपी देखेंगे तो इनमें से जो क्वेस्टन था हमारे पास एक तो ब्रिष्टर आप कॉपर क्या है दूसरा क्वेस्टन था होगा वाट इस रोल आफ शीलिका इन मेटलर्जी कॉपर का जो मेटलर्जी करते हैं उसमें सिलिका क्यों मिलाते हैं जानते हैं हम लोग सिलिका फ्लेक्स के तरह काम करती है और कॉपर का जो और था उसमें इंप्रिटिस थी फेरस ऑक्साइड उसको रिमूब करने का काम करती है इसी को तिसरा कॉस्टन इसमें बनता है इंप क्यों रख जाता है I should come up Опर मैट को सिलीका लान कंभर्टर पर क्यों रखा जाता है सिलीका का एक लएन पहर 116 लिका के प्रचड़ी होती है onबालठर फर बेस्मेराइजए सिंपे एक कॉपर मैट में इस कॉपर स्लफेट और फैरबश स्ल्फाइड कमिस्ट का कमभिनशन था जिनमेसे फैरबस सलफैड जो बोग आरन संब्सम्रा तो इसको लो सिलिका मेट पर रखते हैं, सिलिका मेट में सिलिका का बना हुआ है, that means basic impotage को हटाना है आपने, तो यह तीन important question यहां पर बनेगे, इस तीनों question को हम लोग यहां पर आस्फ करेंगे, उसका फिर से लोग अगला तो भी देखेंगे, तो friends बच्चों आप लोग उस question को थोड़ा से कर लोगे, important question था, इसलिए मुझे से लेके आगना पड़ा आपके साथ, question है पहला, question first is, what is, what is blister of copper, blister of, copper, what is blister of copper, फफफोलेदार copper क्या है, हिंदी वाले बच्चों, फफफोलेदार copper क्या है, तो याद करो, मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था, कि जब copper का extraction करते हैं हम लोग, तो copper molten state में रहती है, और molten state में रहने से क्या होता है, उस जब बनती है, sulfur dioxide gas निकलते हैं, आपके पास ये reaction था, कि auto reduction के कारण, ये auto reduction यहाँ पे हुई थी, कहाँ पे, बेश्मिराशन जब कर रहे थे हम लोग, और इसमें sulfur dioxide gas बाहर निकले थे, ये आपके पास molten phase में था, molten copper, reaction में balance नहीं क्या हूँ, अब balance करना चाहते हैं, कि इसकी क्वाव सकता भी नहीं थी, तो जब ये molten copper था, इस प्रिगलेवे copper है, एक परत की रूप में पढ़ा हुआ है, उससे जब sulfur dioxide gas निकलेंगे, तो उस पर क्या आते हैं बच्चों, कुछ blister निकल जाते हैं, कुछ उपर में इस परकार से उठ जाते हैं, मैंने कल बताया था, इस परकार से copper की परत पड़े में, उसके surface इस परकार बिश्टर बन जाता है, इसलिए ऐसे copper को blister copper का आता है, और मैंने कहा था कि यह objective आपसे बारक बीट करते रहती है, कि blister of copper जो बनता है, वो किस gas के evolution करना होती है, कौन से gas की निकलने करना होती है, तो आप answer करना, sulfur dioxide gas, तो चलो मैं इसको answer कर दे रहाता हूं, चलो मैं इसको answer कर दे रहा हूं, इसका answer होगा, चलोlet करना, था होगा प्रिक्टर हूं आपकर, मालिगरा Prabh-ख़्स गचल, मैं आपकर, due to evolving of sulfur dioxide gas, this blister is developed on the surface of copper hence such copper such copper is called blister copper blister copper reaction लिखनी क्या आप सकता नहीं, अगर लिखोगे तो चलेगा, चलो मैं तवसे बैलेंस भी कर देता हूँ, दो दने चारद उच्छी आपके पास हैं, दो खसे नहीं, आप हिंदी वाले बच्चों लिख लेंगे, sulfur dioxide gas निकलने के कारण, sulfur dioxide gas निकलने के कारण, copper के, शतह पर, क्या बन जाती है वाबो, blister, bracket में, फफ होला, blister बन जाती है, इसलिए, ऐसे copper को, क्या बोलोगे बाइबो, blister copper, फफ होले दार copper, ना, blister copper, कहा जाता है, याद हो गिया, हो गिया होगा, कि जब copper का extraction करते हो, तो जब copper, molten state में था, पिगला उस्था में था, उसको बनने के दौरान, copper के बनने के दौरान, sulfur dioxide का सबाहर निकलती है, निकलने के दौरान, उसके surface फिर blister बन जाते हैं, फफुले बन जाते हैं, इसलिए, ऐसे copper को, blister copper या फफुले दार copper, कहा जाता है, दोसरा क्वस्टन है, वाट इज रॉल, वाट इज रॉल अब, silica, in metallurgy of copper, जब copper का metallurgy करते हो, copper का extraction करते हो, उसके और से, copper, metal का extraction उसके और से करते हैं, उसको metallurgy करते हैं, तो यहाँ पर copper का metallurgy, मतलो copper का extraction करते हो, तो उस कंडिशन में सिलिका की क्या भूमिका हैं, क्या रोल हैं तो हिंदी वाले बच्चों, आप लोग बाबू लिख लोगे कौपर के धातू कर्म कौपर के धातू कर्म में सिलिका की क्या भूमिका होती है या फिर है, मैं अंसर करूं, क्या भूमिका थी, क्या रोल था, शिलिका बस इतना ही रोल था, जो कि आपके इंप्रोटीज मिल रहे थे, कौपर पाराट की और में इंप्रोटीज कौन था, फैरस अक्साइड था, एफियो था, उसको हटाती है, यह सिलिका कैसे हटाती है, दोनों के बीच कैमिकल रियक्सन हो आते है, और शेलिक जब बनेंगे, तो सेलिक क्या होते है, अन्रेक्टिव स्थांस होते है, हलकी होती है, लाइट होते है और वो क्या होगे surface पर तैडन स्रू कर देंगे और उसको फिर से क्या कर लिया जाएगा बाहर कर लिया जाएगा तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे silica किसका flux का काम कर रही थी silica flux silica flux combines combines with basic importage basic importage यह गैंग बोल सकते हो basic importage मितलब गैंग basic importage आप ferrous oxide मैंने बताया था जितने मेटल का उक्साइड होते हो basic nature के होते है और non metal का उक्साइड क्या होते है यह आप इसको acidic flux बोल सकते हो बोलोगे और यहाँ पर जो importage मिल रहा था गैंग जो मिल रहा था Feo था ferrous oxide था basic nature के है तो यहाँ पर इस silica flux combines with basic flux basic importage यह बेसिक इंपटिमिस गैंग of ferrous oxide तो फॉर्म क्या बनाती है बाबो तो फॉर्म ferrous silicate ferrous silicate slag चलो मैं इसका reaction दिखा दूँ ferrous silicate slag का formation करती है मैं उसको यहाँ पर क्या कर रहा हूँ दिखा रहा हूँ जैसे यह आपके क्या थे गैंग था है ना हम दो reaction में देख चुके है इसको हटाने के लिए आपने किसका silica इस्तमाल क्या flux है यह basic होँगे acidic होगा यह basic है क्यों क्योंकि metallic oxide है और यह non-mital oxide acidic है दोनों के बीच chemical combination होँगी और बनाती है apisio3 जो select बनेंगे radioactive substance और इसी का नाम है ferrous silicate बोलो iron silicate ferrous silicate तो हिंदी वाले बच्चों तो अब लिख होगे silica silica chariya chariya असुद्धी bracket में गैंग chariya असुद्धी bracket में गैंग जैसे feo से अभी क्रिया करके अभी क्रिया करके ferrous silicate ferrous silicate slag slag में इस धातो मल बनाती है बनाती है मैंने लिखा silica chariya silica chariya असुद्धी जैसे feo ferrous oxide से अभी क्रिया करके ferrous silicate slag बनाती है तो क्या रोल हूँ अब वो silica का क्या रोल है metallurgy में copper की metallurgy में तो silica क्या करती है ferrous आपके जो ferrous oxide जो गैंग था उसको हटाने का काम करते है slag बना कर है एक और इसमें important question आती है यह question है जो आपके पास second man लिखा इसी को थोड़ा से modified करके जो silica है silica का प्रत होते है silica converter में रखा हुआ है और उस silica के converter पर copper matte को रखा जाता है copper matte मिस copper sulfide और ferrous sulfide का जो आपके पास mixture थे इस दोनों को copper matte कहाते हैं अब उनमें से जो copper ferrous sulfide था ferrous sulfide आपके पास किसे बदल गई ferrous oxide में और उस ferrous oxide को जो था उसमें copper matte में उस copper matte में ferrous oxide जो था उसको अगर silica matte पर रखा जाए तो silica matte में silica उसी combine करेंगे फिर क्या होगा फिर क्या होगा select बनेगा और select को बाहर कर देगे तो इसी का जो question दूसरा है इसी को modified करके पूछता है मैं दरड़ा दूँ modified करके इस प्रकार से पूछता है why copper matte question है why copper matte is put on on lining of on silica on silica converter ka converter line silica converter के line पर प्रत पर copper matte को क्यों रखा जाता है copper matte silica के प्रत पर रखोगे copper matte में जो सुदिया होगे फिरस सल्पाइट फिरस सल्पाइट को फिरस उक्साइड बनाएगा फिरस उक्साइट आपके क्या होगे select के निकल जाएगा copper matte copper matte कहें दे copper matte को silica silica converter silica converter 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 के प्रत पर क्यां रखा जाता है क्यां रखा जाता है वही आंसर है बच्चा आंसर आपके पास है silica converter that means SiO2 इस पर रख रहे हो किस को पर मेट को पर मेट बोले तो CUS और FES रखोगे यह सुधिया थी इससे तो combination करेगा नहीं यह सुधिया थी यह सुधिया किस में बदल जाएगी हम लोग देखे थे Ferrous Oxide में और इस Ferrous Oxide को select बने बार कर देगा आंसर वही होगा जो हम लोग इसके परले किये थे sit question को turn कर दिया है थोड़ा से इसको modified किया होगा है तो आप लोग इसमें confuse नहीं करना मैं लिख देता हूँ बातें वही हो गई silica silica line acts as acidic flux acidic flux and removes and remove gang up and remove basic gang basic gang किस रूप में बावू edge slag ना चलो लिख दो silica basic gang basic gang थोड़ा से आपे सुधर कर लोगे basic gang like apio edge slag यह आपके पास था basic gang उसमें कौन है यह था न यह flux आपने silica पर उसको डालाता है उस पर रखा यह flux आपको gang के काम करेंगे Harris oxide fio gang का काम करेंगे और slag कौन सा बनाएगा बावू fio 3 this is slag यह थोड़ा से यहापे लिख लोगे silica की प्रत silica की प्रत amlia नहीं इतना भी हिंदी मतले को acidic लिखो simple रहेगा acidic flux मतलब अमलिया flux का हिंदी था थोड़ा से देख लोगे बावू silica की प्रत acidic flux के तरह कारिक करती है जो basic gang जैसे basic gang जैसे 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 feo से feo को slag बना कर बना कर बाहर करती है थे तीन इंपोर्टन कोसन इस नहीं है निकल रहे थे हलाकि लॉंग में आपसे पूछेंगे अगर लॉंग अगर कोसन करती है 5 marks में 3 marks में कि copper का extraction है उसके और सी करें तो आपको तीन इंपोर्टन की कम से कम और लिखना है और जो सारी step हम से गुजरे थे वहां तक आपको आनी है और अगर यहीं टूटी-पूटी भासा में एक marks में दो marks में कोसन कर देती है डेर माक्स में कोसन करती है जिस प्रकार से कोसन का trend हो सकता हो तो जो मैंने आज आपको यहां से कोसन बनने की संभावना छोटी-छोटी हो मैंने आपको बताया तो इन सारे कोसन को बच्चों आप तयार कर लो वह आपकी board exams के लिए important है और objective भी इसी से आएंगे आपसे अगर आने की पूछती है तो objective इसी से आएंगे नहीं इसी से objective बनते हैं क्योंकि objective chemistry का रटा नहीं जा सकता कितने आप question कितने आप objective रटोगे बार बार variations आएंगे बार बार variations आएंगे इसलिए उस variation को बचना रोकना है तो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चा आप बार बार इस theory को पढ़ते रहो theory custody करते रहो करते रहो करते रहो करते रहो मैं आपको question दे रहा हूं उससे आप तयार कर लो है ना उम्मीद करूंगा कि आप तयार जरूर कर लेंगे और फिसी में आपको जो इसका next extension एक और बच गया है बस एक बचा हुआ है वह आरण का extension from its or there or वह हम रोग को मैं आपको फ